कोरोना महामारी की वजह से देश में लॉकडाउन लगने से कई लोगों की नौकरी दांव पर लग गई है। कुछ लोग तो ऐसे हैं जिनके खाने और कमाने के लाले पड़े हुए हैं। ऐसे में कई बार ऐसा सुनने में आया कि सरकार को गरीब वर्ग के खाते में साढ़े सात हज़ार रुपये भेजने चाहिए। विपक्षी दल द्वारा भी इस बात को लेकर कई बार कहा गया और कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी और कांग्रेस नेता राहुल गांधी भी इस मांग को कई बार दोहरा चुके हैं कि भाजपा सरकार गरीबों के खाते में साढ़े सात हज़ार रुपये डाले। और हाल ही में सोशल मीडिया पर भी एक ऐसा ही मैसेज वायरल हो रहा है और कहा जा रहा है कि सरकार द्वारा भारत के हर नागरिक के खाते में साढ़े सात हज़ार रुपये डाले जाएंगे। एक मैसेज है जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसमें ये लिखा है कि सरकार ने इस फैसले पर मुहर लगा दी है कि भारत के हर नागरिक को सरकार साढ़े सात हजार कोरोना काल में देगी। लेकिन अगर इस खबर की सच्चाई तक जाया जाए और पता लगाया जाए कि वाकई सरकार ने यह आदेश लागू किया है या नहीं, तो हम आपको बता दें कि इस खबर में बिल्कुल भी सच्चाई नहीं है। ये पूरी तरह से गलत है और लोगों में भ्रम फैलाने के लिए इस मैसेज को वायरल किया जा रहा है। सरकारी मीडिया पीआईबी, जो देश में कोरोना और लॉकडाउन को लेकर अफवाह और गलत खबरों के बारे में लगातार जानकारी दे रहा है, उसी के हवाले से खबर मिली है कि व्हाट्सएप पर सिर्फ इस मैसेज को धोखाधड़ी करने के लिए चलाया जा रहा है। मैसेज के नीचे एक लिंक भी दी जा रही है, जिसमें ये कहा जा रहा है कि यहाँ अपने बैंक अकाउंट और बाकी डिटेल डाल दीजिए, जिसके बाद सरकार आपके अकाउंट में पैसे भेज देगी। साथ ही एक नोट भी दिया जा रहा है जिसमें ये लिखा है कि इस सुविधा का लाभ आपको सिर्फ एक ही बार मिलेगा, लेकिन इस लिंक को धोखाधड़ी करने के लिए दिया गया है। एक क्लिक करने के बाद ये जालसाज वेबसाइट आपके द्वारा धोखाधड़ी कर सकती है। अगर आपके व्हाट्सएप पर भी ऐसा ही कुछ मैसेज आ रहा है जिसमें कहा जा रहा है कि सरकार आपके अकाउंट में पैसे डालेगी, आप अपनी अकाउंट डिटेल यहाँ दे दीजिए, तो उस पर बिल्कुल भी विश्वास न करें। ये खबर गलत है, जिससे लोगों में भ्रम फैलाने और उन्हें धोखाधड़ी किए जाने के लिए चलाया जा रहा है। आपको बता दें कि देश में coronavirus लगातार बढ़ता जा रहा है। देश पांचवें नंबर पर पहुंच चुका है और अब ये कहा जा रहा है कि ब्रिटेन को पछाड़कर भारत और भी आगे निकल सकता है। ऐसी परिस्थिति में लोगों के आगे सबसे बड़ी मजबूरी यही है कि वो किस तरह से अपना परिवार चलाएं और अपना जीवन यापन करें। ऐसे में परेशानी के दौर में लोग इस मैसेज पर विश्वास कर सकते हैं और अपने अकाउंट और पर्सनल डिटेल यहाँ डाल सकते हैं, जिसका कोई भी जालसाज गलत फायदा उठाकर आपके साथ धोखाधड़ी कर सकता है। तो इस प्रकार के किसी मैसेज से सावधान रहें और इसे फॉरवर्ड करने से भी बचें। अपनी पर्सनल डिटेल कहीं भी शेयर ना करें, किसी भी लिंक में अपनी पर्सनल डिटेल, अपनी अकाउंट की डिटेल ना डालें, क्योंकि इससे आपके साथ धोखाधड़ी हो सकती है। क्योंकि सरकार द्वारा नागरिकों के अकाउंट में पैसा डालने को लेकर अभी कोई भी बात नहीं कही गई है, इसलिए ऐसे भ्रामक मैसेजेस पे विश्वास ना करें।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.